आज जो है हम एक बड़े ही important विशह पे बात करेंगे जो की है ectopic pregnancy अब ectopic pregnancy का क्या मतलब होता है इसका मतलब यह है कि बच्चा जो है बच्चेदानी में ना रूपके बाहर की structures में जैसे कि ovaries, tube या cervix में रूप जाए यह एक dangerous situation हो सकती है किसी भी pregnant lady के लिए क्योंकि जो यह बाकी के organs होता है जैसे कि tubes या ovaries, they are not meant for holding the pregnancy इनमें इतनी capacity नहीं होती है कि यह pregnancy रोप पाए तो इस वज़े से जो है अगर tube में बच्चा रूप जाता है तो कई बार यह tube रप्चर हो जाती है या फट जाती है जिसके वज़े से अंदर bleeding हो सकती है और इसके लिए immediate treatment की ज़रूत होती है इसके कारण क्या हो सकता है कई बार जो है जो commonly, most common आजकल जो reason देखा जाता है वो है unwanted 72 का intake यानि की eye pill जो बिना किसी practitioner के guidance के patients ले लेते है over the counter दूसरा reason हो सकता है कई बार infections होती है pelvic जो की treat नहीं होती है और जिसके वज़े से tubes में infection के कारण pregnancy जो है migrate नहीं कर पाती है तीसरा reason हो सकता है कोई history of tuberculosis जो की इंडिया में बहुत common reason है अब इसके symptoms क्या हो सकते है कि ट्यूब में बच्चा रुका है पेंड हो सकता है सबसे पहले तो pregnancy test positive होता है pain spotting associated कई बार अगर ये severe condition में जाए तो patient को चक्कर आ सकते है क्योंकि ये internal bleeding की वज़े से होता है patient में look very pain because of blood loss BP कम होना या shock में जाना तो इसका solution यही है कि जब भी आपकी pregnancy test positive आता है तुरंद अपने doctor को visit कीजे ताकि वो आपको guide कर सके कि pregnancy आपकी सही ज़़ब पर है याने कि intra-utrine है और ना कि extra-utrine so timely care and help will always help you to avert the problem जो आगे आ सकती है thank you